दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसे इंसान के बारे में बताऊंगा जो कि दो सर का इंसान था। इस इंसान का नाम edward mordrake था। आइए जानते हैं एडवर्ड के बारे में हैरान करने वाले बातें। एडवर्ड 19वीं सदी में इंग्लैंड में पैदा हुए, जिसके बारे में दावा किया जाता है कि उनके दो सर हैं, एक सर आगे और एक सर पीछे, और इस इंसान के दोनों सर अलग अलग काम करते हैं, यानी कि एक चेहरा जब सोता था तो दूसरा जागता था। इस इंसान का नाम edward mordrake था। ऐसा कहा जाता है कि एडवर्ड का दूसरा सर सक्रिय अवस्था में नहीं था। अगर जैसे ही वो सोने की कोशिश करते थे तो उनका दूसरा सर जाग जाता था और वो रात भर डरावनी आवाज़ें निकालता था। साल 1985 में बस्तो पोस्ट में एक लेख छपा था जिसमें एडवर्ड का जिक्र किया गया था कि एडवर्ड अपने दूसरे सर से काफ़ी परेशान है, क्योंकि उसकी वजह से वो कभी कई दिनों तक सो नहीं पाते थे। ऐसा कहा जाता है कि एडवर्ड अपने इलाज के लिए डॉक्टर के पास भी गए थे, लेकिन उस समय की टेक्नोलॉजी उतनी विकसित नहीं थी, इसलिए उसका इलाज पॉसिबल नहीं था। इसके चलते डॉक्टरों ने उनका इलाज करने से मना कर दिया। ऐसा कहा जाता है कि एडवर्ड के सर के पीछे वाला चेहरा एक लड़की का था, जिसकी आंखें तो थी लेकिन वो देख नहीं सकती थी, और उसके चेहरे का मुंह भी था लेकिन वो कह नहीं सकता था और ना ही ज़ोर से बोल पाता था। ऐसा कहा जाता है कि जब एडवर्ड खुश होते थे ना, तो उनके दूसरे सर को ये बर्दाश्त नहीं होता था और वो उनका मजाक करता था। जब वो रोते थे तो उनका दूसरा चेहरा मुस्कुराता था। ऐसा कहा जाता है कि एडवर्ड ने अपने दूसरे चेहरे से परेशान होकर आत्महत्या कर ली थी। उस समय वो सिर्फ 37 साल के थे। एडवर्ड को जो बीमारी थी उस बीमारी का नाम है disturbing genetic defect of birth. यही बीमारी थी कि जो एडवर्ड को परेशान करती थी। दोस्तों, मैं तो अल्लाह से यही दुआ करता हूँ कि ऐसी ज़िंदगी किसी को ना दे, क्योंकि ऐसी ज़िंदगी मिलने के बाद बहुत परेशान हो जाते हैं, जैसे कि एडवर्ड ने भी आत्महत्या कर ली थी। दोस्तों, इस इंसान के बारे में क्या कहना है आपका, ज़रूर कमेंट कर कर बताएं।